अचानक पप्पू यादव पटना पहुंचे और यहां पे मीडिया से बातचीत करते हुए तेजस्वी यादव के ऊपर बमक के फायर हो गए। तेजस्वी यादव को उन्होंने बहुत कुछ सुना दिया और नीतीश कुमार को घेरने का जो ये तरीका तेजस्वी यादव ने अपनाया है, उसी तरीके को लेके पप्पू यादव ने उनको घेर लिया। क्या कुछ कहा है पप्पू यादव ने, इसी के बारे में हम आपसे बातचीत करने वाले हैं, लेकिन उससे पहले मेरा परिचय जान लीजिए। मैं हूं रजत और आप देख रहे हैं Janta Junction. पप्पू यादव जो कि अचानक से पहुंचते हैं पटना और उसके बाद जब उनसे मीडिया सवाल पूछती है तो तेजस्वी यादव के ऊपर एकदम से गर्मा जाते हैं। मीडिया उनसे पूछती है कि भाई तेजस्वी यादव आजकल नीतीश कुमार, नीतीश की सरकार को इस तरीके से घेर रहे, घेर रहे हैं, सोशल मीडिया के ऊपर जा रहे हैं, अपराध तालिका बना के एक पोस्ट कर दे रहे हैं और बता रहे हैं कि भाई का, क्या कुछ हो रहा है बिहार में, किस तरीके की आपराधिक गतिविधियां चल रही है, जिसके ऊपर पप्पू यादव अचानक से गुस्से में आ जाते हैं और कहते हैं कि ये जो तेजस्वी यादव काम कर रहे हैं, मतलब एक अपराध तालिका बना के जिस तरीके से घेरने की कोशिश कर रहे हैं, तो कभी ना कभी तो वो भी तेजस्वी यादव जो है वो भी तो नीतीश कुमार के साथ सरकार में थे, तब क्या अपराध रुक गई थी? उस वक्त भी अपराध हो रहा था। उसके बाद कह रहे हैं पप्पू यादव कि मेरा गुंडा गुंडा और आपका गुंडा महात्मा गांधी, सुभाष चंद्र बोस, इस तरीके का बयान देते हुए नजर आए। उन्होंने ये तक कह दिया कि जब लोकसभा में सीट बंटवारे की बात आई थी तब आपने गुंडों को टिकट दे दिया था और अब आप बात कर रहे हैं कि बिहार में गुंडा राज क्यों है, बिहार में इस तरह के से माफियाओं का राज क्यों है, तो इसमें गलती क्या है, बिहार की जनता की गलती क्या है? बिहार की जनता तो दोनों तरफ से भुगत रही है, आप दोनों का सरकार भी रहा है, लेकिन उसके बाद भी बिहार में कहीं ना कहीं ये जो मामले हैं वो थमने के नाम नहीं लिए हैं, चाहे वो आपकी सरकार हो, चाहे वो आप सरकार में हो या नीतीश कुमार की सरकार हो, नुकसान हमेशा से बिहार की जनता का ही हुआ है। उसके बाद पप्पू यादव ये भी कह गए कि तेजस्वी यादव जो इस तरीके का पोस्ट लिख, लिख रहे हैं, आखिरकार उस जगह पे क्यों नहीं जाते? अगर कोई ऐसा मुद्दा होता है तो वहां पे जाएं, रोड पे जाएं, उतरे, इसका विरोध करें। तो वो तो इस तरीके का विरोध ही नहीं कर रहे हैं, वो तो वहां पे जा भी नहीं रहे, बस बता दे रहे हैं कि यहाँ पे ये चीज हो रहा है, आपको एक बार वहां पे जाना चाहिए, उसका विरोध भी करना चाहिए। उसके बाद वो बोल रहे हैं कि भाई आप नीतीश सरकार को सिर्फ सोशल मीडिया पे घेर रहे हैं, वास्तविकता में जाके रोड के ऊपर इसके बारे में कुछ क्यों नहीं बोल रहे, इसके लिए मार्च क्यों नहीं निकाल रहे, इसको बंद कराने का काम क्यों नहीं कर रहे। उन्होंने बताया कि भाई बढ़ते अपराध पे जितनी जिम्मेदारी पक्ष की बनती है उतना ही जिम्मेवार विपक्ष भी होता है और इस वजह से तेजस्वी यादव पर खूब फायर नजर आए पप्पू यादव। ये पहली बार नहीं है जब पप्पू यादव तेजस्वी यादव पे गुस्सा हुए हों। वो हर बार जब भी मीडिया उनसे पूछती है तेजस्वी यादव के ऊपर सवाल, तो वो एकदम से फायर हो जाते हैं, गुस्से से आग बबूला हो जाते हैं, तेजस्वी यादव को बहुत कुछ कहने और सुनाने लगते हैं। इसका वजह साफ तौर पे एक तो ये है कि लोकसभा का जिस तरीके से पूर्णिया में उनका टिकट काटा गया था और उन्हें निर्दलीय लड़ना पड़ा था, उसका एक जो खुंदक है, जो गुस्सा है, वो नहीं निकलता। और इसलिए उन्होंने कह दिया कि मेरा गुंडा गुंडा और आपका जो गुंडा है वो महात्मा गांधी, सुभाष चंद्र बोस, आप ऐसे गुंडों को टिकट देते हैं तो बिहार में शांति व्यवस्था किस तरीके से कायम होगी। गुंडे तो नेता बन जाते हैं और इसमें कहीं ना कहीं नुकसान जो होता है वो बिहार सरकार का नहीं अपितु बिहार के लोगों का होता है। मतलब पार्टी कोई भी हो, सत्ता किसी के हाथ में भी हो, सत्ता चाहे तेजस्वी यादव चलाएं, नीतीश कुमार चलाएं या फिर दोनों मिलकर चलाएं, इसमें नुकसान सिर्फ बिहार वासियों की होती है। और अगर उनको इतना ज्यादा पीड़ा हो रहा है, इतनी तकलीफें हो रही है, तो सोशल मीडिया छोड़ के जमीनी स्तर पे जाएं और इस बात का विरोध करें, लोगों से ये अपील करें कि इस तरीके का ना हो। साथ ही साथ सत्ता पक्ष में जाके इसका एक मार्च निकालें, सत्ता पक्ष से इस बात का डिमांड करें कि इस चीजों को रोका जाए। सिर्फ सोशल मीडिया पे पोस्ट करके कुछ भी बंद नहीं होने वाला। मतलब पूर्णतः घेरते हुए नजर आए हैं पप्पू यादव तेजस्वी यादव को। और अब जो है इनका ये जो गुस्सा है, जिस तरीके से वो तेजस्वी यादव को घेर रहे हैं, तो वो मुद्दा जिसपे तेजस्वी यादव आज तक नीतीश कुमार को घेरते आए और लोकसभा चुनाव के बाद लगातार हमलावर रहे नीतीश कुमार के ऊपर, उसी मुद्दे को लेके पप्पू यादव ने अब उन्हें घेर लिया है, उन्हें अपने गिरफ्त में ले लिया है। देखना यह होगा कि इसके ऊपर तेजस्वी यादव का क्या कुछ बयान आता है, तेजस्वी यादव क्या कुछ कहते हैं और इस जिस तरीके से पप्पू यादव उनको घेरे हैं, इस फंदे से कैसे बाहर निकलते हैं। बाकी आप देख रहे हैं जनता जंक्शन और मेरा नाम रजत है।